Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, जैसा कि आपका Uttarakhand LT grade physical education का 18 अगस्त को एग्जाम है, जैसा कि मैं सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको वीडियो पूरा करने की कोशिश कर रही हूँ एंड आप भी अपनी तरफ से पूरा शिद्दत के साथ वीडियो देखिए और सेल्फ स्टडी भी करिए। और दोस्तों, जैसा कि आप physical education के किसी भी कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं, सभी के लिए ऑल वीडियो इम्पॉर्टेंट है। जैसा कि ये आपका मैं हिस्ट्री ऑफ physical education से रिलेटेड सभी टॉपिक मैं क्लियर करा चुकी हूँ एंड ये एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी का पार्ट टू है। पार्ट वन में मैंने कोशिका के बारे में पूरे डिटेल में बताया हुआ है। ये पार्ट टू है जिसमें कंकाल तंत्र, स्केलेटल सिस्टम के बारे में ऑल क्वेश्चंस डिस्कशन होंगे। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, शरीर क्रिया विज्ञान से आप क्या सीखते हैं या क्या समझते हैं? दोस्तों, जैसा कि आ, किसी ने कमेंट किया हुआ था कि इंग्लिश में भी क्वेश्चन लाइए, इंग्लिश में भी, इंग्लिश हिंदी दोनों में मैं ला रही थी और इतना कम टाइम बचा है कि दोनों में लाना पॉसिबल नहीं हो रहा है। फिर भी मैं आ, यू जो यू के एल टी है उसको कराने के बाद इंग्लिश हिंदी दोनों में लाऊंगी, U P T G T and M P वर्ग टू के लिए, all U P L T grade के लिए। तो जल्दी से पूरा कराना है, इसलिए मैं अभी जो दस पंद्रह दिन का टाइम है उसमें मैं आपको इंग्लिश में नहीं ला सकती, लेकिन जो भी कठिन वर्ड है उसको इंग्लिश में ज़रूर बताऊंगी कि इसको क्या बोला जाता है। तो दोस्तों, क्वेश्चन है, शरीर क्रिया विज्ञान से आप क्या समझते हैं? तो जैसे कि मैंने बताया हुआ है, जब बॉडी स्ट्रक्चर की बात करें, संरचना की बात करें, तो वहाँ पे एनाटॉमी यानी कि शरीर संरचना विज्ञान होगा। और जब फंक्शंस की बात करें, क्रिया की बात करें, तो वहाँ पे आपका फिजियोलॉजी होगा। तो क्रिया विज्ञान यानी फिजियोलॉजी के अंतर्गत सभी शरीर के अंगों के कार्य यानी फंक्शंस के बारे में बात होता है। तो यहाँ पे मानव शरीर के सभी भाग के कार्य जो है क्रिया विज्ञान के अंतर्गत आते हैं। यानी कि दोस्तों, शरीर के सभी संस्थानों के कार्य तथा उनके परस्पर संबंधों का अध्ययन किया जाता है। वास्तव में मानव शरीर क्रिया विज्ञान के द्वारा ही हमें यह पता चलता है कि हमारे शरीर के सभी अंग आपसी तालमेल के साथ किस प्रकार कार्य करते हैं। उदाहरण के तौर पर मानव शरीर क्रिया विज्ञान के परिणाम स्वरूप ही हमें मानव हृदय के द्वारा किए गए किए जाने वाले कार्यों का ज्ञान मिलता है। एंड क्वेश्चन नंबर टू है, शरीर क्रिया विज्ञान में अध्ययन किया जाता है। जस्ट फंक्शंस, क्रिया विज्ञान जहां भी करेगा फिजियोलॉजी यानी कि फिजियोलॉजी यानी क्रिया विज्ञान में किसका अध्ययन किया जाता है, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका मानव शरीर के अंगों की क्रियाओं का अध्ययन।
क्वेश्चन नंबर थ्री है, शरीर की संरचना के अध्ययन को कहते हैं। जस्ट मैंने बताया फंक्शंस की बात आएगा तो फिजियोलॉजी यानी क्रिया विज्ञान, संरचना स्ट्रक्चर की बात आएगा तो वहाँ पे शरीर रचना विज्ञान यानी एनाटॉमी कहा जाएगा। तो यहाँ पे एनाटॉमी आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी शरीर रचना विज्ञान। ठीक है, एनाटॉमी जो है जिसमें शरीर के ढांचे या स्ट्रक्चर की बात किया जाता है, इसके अंतर्गत जीवित है चल या अचल वस्तु का विच्छेदन करके उसमें अंग प्रत्यंग की स्ट्रक्चर या रचना का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, शरीर संरचना यानी बॉडी स्ट्रक्चर की बात कर रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे होगा शरीर रचना विज्ञान यानी एनाटॉमी। ठीक है, फंक्शंस की बात करेगा तो फिजियोलॉजी, याद रखिएगा। की पॉइंट जरूर पर करिएगा दोस्तों, उससे आपके क्वेश्चंस आसानी से हल हो जाते हैं यदि आप थ्योरी सेशन पढ़े हुए हैं तो। क्वेश्चन नंबर फाइव है, जीवित प्राणियों की संरचना की कार्यविधि को जाना जाता है। तो यहाँ भी कार्यविधि एक ही क्वेश्चन को कैसे कैसे घुमा के पूछता है, इस स्टाइल को देखिएगा। तो संरचना की कार्यविधि, यहाँ पे भी कार्यविधि यानी फंक्शंस की बात आ गया है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, शरीर क्रिया विज्ञान यानी कि फिजियोलॉजी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि निम्नलिखित में से कौन सा शरीर रचना संबंधी शब्द जो है सुमेलित नहीं है। तो दोस्तों शरीर रचना में जो है जो शब्द होते हैं, जैसे कि मैंने आपको एनाटॉमी और फिजियोलॉजी के जो Playlist होगा उसमें मैंने बताया हुआ है कि किस शब्द को क्या कहते हैं, एंटीरियर को आगे, पोस्टीरियर को पीछे, ये सारे प्रकार के शब्द मैंने आपको बताया हुआ है। जैसे कि मैं एक बार फिर से दोहरा दे रही हूँ कि एंटीरियर को आगे, पोस्टीरियर को पिछला भाग, मीडियल को भीतर, लेटरल को बाहर, सुपाइन को फेस अप यानी फेस ऊपर की ओर, हथेलियाँ ऊपर की ओर, और प्रोनेशन विधि को हम पेट के बल लेटते हैं यानी कि मुंह को नीचे की ओर और हथेली भी नीचे की ओर। यूनिलेटरल जो एक ओर होता है, बाईलेटरल मतलब दोनों ओर, सुपीरियर मतलब ऊपर, इंफीरियर मतलब होता है नीचे। तो अब यहाँ पे हम मिलाते हैं, एंटीरियर मतलब होता है आगे यानी कि सामने, तो ये आपका राइट है। यहाँ पे गलत कौन सुमिलित है उसको आपको ध्यान में रखना है। और लेटरल मतलब होता है बाहर की ओर, तो ये भी राइट है। ठीक है, लेटरल मतलब होता है बाहर की ओर, तो ये भी राइट है। एंड प्रोन, प्रोनेशन क्या होता है दोस्तों, चेहरा नीचे की तरफ पेट के बल लेटते हैं, जो हथेली होता है जमीन को फेस करता है, तो ये भी राइट है। ठीक है, एंड मीडियल मतलब होता है, मीडियल मतलब होता है आपका अंदर की ओर, तो यहाँ पे मीडियल जो है अंदर की ओर ना दे करके कैसे दिया है, चेहरा ऊपर, चेहरा ऊपर को हम सुपाइनेशन कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, सुपाइनेशन कहते हैं, याद रखिएगा।
सुपाइनेशन कहते हैं। और देखिए मीडियल जो होता है वो अंदर की ओर होता है, तो इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी गलत है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मिलाया गया है, ठीक है। यहाँ पे एक बार मैं दिखा देती हूँ, यहाँ पे देखिए मिलाया गया है सही सही, ठीक है। एंटीरियर मतलब आगे, लेटरल मतलब बाहर की ओर, मीडियल मतलब अंदर की ओर, प्रोन मतलब चेहरा नीचे। क्वेश्चन नंबर सेवन है, हड्डियों का अध्ययन कहलाता है। दोस्तों आप जानते हैं कि हड्डियों के अध्ययन को कहते हैं ऑस्टियोलॉजी, और यहाँ पे ऑर्थोलॉजी जोड़ों के अध्ययन को कहते हैं और मायोलॉजी मांसपेशियों के अध्ययन को। फिर से वही क्वेश्चन है, ऑस्टियोलॉजी ज्ञान है, किसका ज्ञान है? हड्डियों का। दोनों प्रकार से क्वेश्चन पूछ सकता है, या कहेगा हड्डियों का अध्ययन को क्या कहते हैं तो ऑस्टियोलॉजी, या पूछ सकता है ऑस्टियोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है तो हड्डियों का। बस आपको याद रहना चाहिए, क्वेश्चन किसी भी प्रकार से घुमाए। क्वेश्चन नंबर नाइन है, स्पाइन में कितने प्रकार की गतिविधि मूवमेंट संभव है? यानी जो रीढ़ की हड्डी होती है, स्पाइन होती है। तो दोस्तों चार प्रकार के मूवमेंट्स इसमें होते हैं, गतियाँ, जैसे कि फ्लेक्शन, एक्सटेंशन, जो स्पाइन रीढ़ की हड्डी होती है, चार प्रकार की इसमें मूवमेंट्स जो है संभव होती हैं। फ्लेक्शन, एक्सटेंशन यानी मोड़ना फैलाना, एंड लेटरल फ्लेक्शन यानी कि अक्षीय झुकाव, axial rotation, lateral lateral flexion यानी कि पार्श्व झुकाव, और एक्सियल रोटेशन यानी कि अक्षीय झुकाव। ये चार प्रकार के जो है मूवमेंट्स इसमें हो सकते हैं, जिसे हम तो यहाँ पे चार प्रकार के रोटेशन है, राइट आंसर होगा चार। क्वेश्चन नंबर दस है, पुरुषों की तुलना में महिलाओं के शरीर का कौन सा भाग तुलनात्मक रूप से चौड़ा होता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आपने क्वेश्चन सुनते हुए दे दिया होगा। तो पेल्विक जो कुल्हा वाला भाग होता है वो पुरुषों की तुलना में महिलाओं का तुलनात्मक रूप से चौड़ा होता है। और इसी के कारण जो है कहते हैं जो संतुलन होता है वो वस्तु के चौड़े आधार और उसके गुरुत्व केंद्र बिंदु के पर निर्भर करता है। तो गुरुत्व केंद्र बिंदु किसे कहते हैं? जहाँ पे वस्तु का समस्त भार कार्य करता है वहाँ पे गुरुत्व केंद्र बिंदु होता है। और जित गुरुत्व केंद्र बिंदु जितना नीचे होगा संतुलन उतना ही अच्छा होगा, और वस्तु का जो आधार होगा जितना चौड़ा होगा संतुलन उतना ही अच्छा होगा। इसलिए जो महिलाएं होती हैं उनको पेल्विक भाग ज़्यादा चौड़ा होता है, इसलिए संतुलन वाली क्रियाएं ये अच्छा से कर लेती हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, रक्त किस प्रकार का ऊतक है? तो दोस्तों जो हमारा ऊतक होता है, जो रक्त होता है वो संयोजी ऊतक यानी कनेक्टिव टिश्यू के अंतर्गत आता है। जैसा कि आपको टिश्यू के बारे में डिटेल में जानना होगा तो आप टिश्यू एनाटॉमी फिजियोलॉजी के Playlist में जा करके आप टिश्यू वाले वीडियोज को जरूर देख लीजिए। जो हमारा जो ऊतक होता है, समान रचना समान कार्य करने वाली कोशिकाओं के समूह को ऊतक यानी टिश्यू कहते हैं। ऊतक चार प्रकार का होता है। एपिथेलियल टिश्यू जिसे हम उपकला ऊतक या एडिपोज टिश्यू के भी नाम से जानते हैं, and connective tissue, muscular tissue, nervous tissue. जिसमें से आपका जो संयोजी ऊतक होता है उसके अंतर्गत हमारा चार प्रकार के संयोजी ऊतक कनेक्टिव टिश्यू होते हैं, सामान्य, तंतुमय, कंकाल और तरल संयोजी ऊतक। जो सामान्य तंतुमय होती हैं उसमें एरियोलर, पिगमेंटेड, एडिपोज, रेटिकुलेट होते हैं। जब तंतु में जो फाइबर्स कनेक्टिव टिश्यू होते हैं तो फाइबर्स कनेक्टिव टिश्यू के अंतर्गत हमारा व्हाइट फाइबर, टेंडन, लिगामेंट्स होते हैं। याद रखिएगा, टेंडन, लिगामेंट, व्हाइट फाइबर, ये सभी कनेक्टिव टिश्यू के बने होते हैं। और जो कंकाल संयोजी ऊतक होती हैं उसके अंतर्गत कार्टिलेज और बोन होती है, अस्थियाँ भी कनेक्टिव टिश्यू से बनी होती हैं, याद रखिएगा। एंड तरल यानी फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू के अंतर्गत ब्लड एंड लिम्फ यानी कि रुधिर और लसिका होती हैं। ये सभी चीज़ें आपके कनेक्टिव टिश्यू से बने होते हैं, जैसे white fibre, tendon, ligament, cartilage, अस्थि यानी बोन, ब्लड, लिम्फ, ये सभी कनेक्टिव टिश्यू के बने होते हैं, याद रखिएगा। तो यहाँ पे रक्त किस प्रकार का ऊतक है, तो एक तरल संयोजी ऊतक है, याद रखिएगा। और लसिका भी या लिम्फ भी। क्वेश्चन नंबर बारह है, मानव शरीर में कुल कितनी अस्थियाँ पाई जाती हैं दोस्तों? तो आप सबको पता है कुल दो सौ छह हड्डियाँ पाई जाती हैं। और मानव शरीर की हड्डियों को दो भागों में डिवाइड किया गया है, एक्सियल कंकाल एंड अपेंडिकुलर कंकाल। एक्सियल कंकाल में जो हमारा जो धड़ वाला भाग होता है और खोपड़ी का भाग जिसमें अस्सी हड्डियाँ होती हैं, और अपेंडिकुलर में अपर लिम्ब जो हाथ और कंधे का हड्डियाँ चौंसठ और लोअर लिम्ब में कूल्हे और पैरों की हड्डियाँ बासठ, कुल मिलाकर के एक सौ छब्बीस हड्डियाँ होंगी अपेंडिकुलर में और एक्सियल कंकाल में अस्सी हड्डियाँ होती हैं। ठीक है, जिसमें हमारा जो एक्सियल कंकाल के अंतर्गत खोपड़ी में स्कल में उनतीस हड्डियाँ होती हैं। खोपड़ी के अंतर्गत हमारा कपाल के अंतर्गत उनतीस हड्डियाँ होती हैं, स्कल जिसे बोलते हैं। और स्कल यानी कपाल के अंतर्गत हमारा खोपड़ी यानी क्रेनियल बोन आठ होती है, चेहरा में चौदह होती हैं, कान में छः होती हैं और हायर बोन एक होता है। और दूसरा होता है मेरुदंड। मेरुदंड जो है तैंतीस हड्डियाँ होती हैं बच्चों में, अब बड़े होने पर वयस्क में छः हो छब्बीस होती हैं। और मेरुदंड वर्टिकल काल में कुल तैंतीस हड्डियाँ होती हैं, जिसमें से हमारा जो सर्वाइकल बोन होता है सात होती हैं, जिसमें से पहला हड्डी होता है एटलस और दूसरा एक्सिस और दूसरा थोरेसिक बोन होता है उसमें बारह होती हैं बच्चे में। कटी यानी लंबर में पाँच होती हैं, सेक्रल में पाँच होती हैं जो वयस्क होने पर पाँचों मिलकर एक हो जाती हैं। कॉक्सीजियल में चार होती हैं जो बड़े होने पर चारों मिलकर एक हो जाती हैं, जो छब्बीस हड्डियाँ बचती हैं। और एक्सियल कंकाल के अंतर्गत जो है जो रिब्स यानी पसलियाँ आती हैं, जो बीच में मोटी हड्डी होती है उरोस्थि स्टर्नम, उससे के साथ जुड़ी होती हैं चौबीस पसलियाँ दोनों तरफ बारह बारह जोड़ी और एक उरोस्थि आता है। इस प्रकार जो अस्सी हड्डियाँ होती हैं एक्सियल कंकाल के अंतर्गत होती हैं।
क्वेश्चन नंबर तेरह है कि मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियाँ होती हैं? तो दो सौ छः। वही वही क्वेश्चन पूछा हुआ है दोस्तों, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ कि मानव शरीर में मांसपेशियों के जोड़ों की संख्या कुल कितनी है? दोस्तों मानव शरीर में मांसपेशियों के जोड़ियों जोड़ों की जो संख्या होती है वह ढाई सौ से साढ़े तीन सौ होती है। तो अधिकतम इसको मानेंगे तो साढ़े तीन सौ आपका राइट आंसर हो जाएगा। मानव शरीर में कुल जो है पैंतालीस परसेंट भाग शरीर के भार का केवल मांसपेशियों का होता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, संधि यानी जोड़ों के साइनोवियल नामक तरल पदार्थ वाले स्थान के पास सूजन आ जाए तो उसे हम क्या कहते हैं? तो साइनोवियल नामक तरल पदार्थ कहाँ पे पाया जाता है दोस्तों? दो हड्डियों के जोड़ों पर पाया जाता है, जो लुब्रिकेंट प्रदान करता है। साइनोवियल द्रव जो है होने के कारण जो हड्डियाँ होती हैं आपस में घिसती नहीं हैं, और जैसे कि जैसे जैसे बुढ़ापा आता है ये द्रव खत्म होता जाता है या कम मात्रा होती जाती है, तो गठिया आदि, घुटने का दर्द या जोड़ों का दर्द हो जाता है। तो इसको बनाए रखने के लिए आपको जो सैचुरेटेड अनसैचुरेटेड फैट है, जो गुड फैट है, उसको ज़्यादा लेना होता है, जो omega three fatty acid and omega six fatty acid, ये सभी ज़्यादा लेना चाहिए। तो यहाँ पे जो साइनोवियल नामक तरल पदार्थ वाले स्थान पर अगर सूजन आ जाए, कोई चोट आ जाए, तो उसे हम साइनोवाइटिस कहते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि हमारे शरीर में कितनी जोड़ी पसलियाँ पाई जाती हैं? तो दोस्तों बीच में मोटी हड्डी उरोस्थि होती है जिसे स्टर्नम बोलते हैं। स्टर्नम के तीन भाग होते हैं, मैनुब्रियम, क्लैडियोलस, जीफाइड। तो जो मैनुब्रियम होती है वो ऊपर का चौड़ा भाग होता है जिससे दोनों हंसुली यानी कि जो कल्केनम हड्डी होता है जुड़ा रहता है, और बीच वाला जो ग्लेडियोलस भाग होता है उसे सात जोड़ी पसलियाँ जुड़ी होती हैं, यानी कि जो कुल पसलियाँ होती है चौबीस होती हैं, और जोड़ों में बात करेगा तो बारह जोड़ी पसलियाँ होती हैं। यहाँ पे बारह जोड़ी आपका राइट आंसर होगा। दोस्तों पसलियों को दो भागों में बांटा गया है, true ribs and false ribs. True ribs में सात पसलियाँ होती हैं जो प्रत्येक अलग अलग उरोस्थि से जुड़ती हैं, जबकि जो फॉल्स रिब्स होती हैं आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, तो आठवीं, नौवीं, दसवीं जो होती हैं वो जुड़ने से पहले तीनों एक होकर के तब उरोस्थि से जुड़ती हैं, और जो ग्यारहवीं बारहवीं होती हैं वो बिल्कुल स्वतंत्र होती हैं, इसलिए ग्यारहवीं बारहवीं पसली को फ्लोटिंग रिब्स भी बोला जाता है। और दोस्तों प्रत्येक पसली जो है मध्य में इंटरकॉस्टल मसल्स के द्वारा जुड़ी रहती हैं। जब हम श्वास अंदर लेते हैं, इंस्पायरेशन करते हैं, तो पसलियाँ बाहर की ओर उठती हैं, ठीक है, और जब सांस अंदर खींचते हैं तो पसलियाँ अंदर की ओर गति करती हैं।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, रेडियो अल्ना अस्थि कहाँ पे स्थित है? तो अभी जस्ट बताई थी मैं, अपेंडिकुलर अस्थियों को दो भागों में बांटा गया है, एक्सियल कंकाल और अपेंडिकुलर। एक्सियल में अस्सी हड्डियाँ, अपेंडिकुलर में एक सौ छब्बीस, जिसमें से अपर लिम्ब दोनों हाथों और कंधों को मिलाकर एक सौ चौंसठ हड्डियाँ और लोअर लिम्ब दोनों पैरों और कुल्ले की मिलाकर बासठ हड्डियाँ। तो जो हमारा रेडियो अल्ना अस्थि होती है ये फोर आर्म यानी कि हाथ में होता है, अग्र हाथ में होता है। तो फोर आर्म जो अंगूठे से लेकर कोहनी तक हड्डी जाती है उसको रेडियस कहते हैं, और जो छोटी उंगली से लेकर कोहनी तक जाती है उसे अल्ना हड्डी कहती है। तो इसे फोर आर्म में होता है यानी अग्रहाथ। क्वेश्चन नंबर बीस है, स्केपुला अस्थि कहाँ स्थित होती है? दोस्तों स्केपुला अस्थि हमारे कंधे पर स्थित होती है, तो यहाँ पे अपर बैक में, ठीक है। तो एक एक हाथ में तीस तीस हड्डियाँ होती हैं, याद रखिएगा। और अपर लिम्ब में दोनों हाथों में तीस तीस साठ हड्डियाँ हो गई, एंड दो हंसुली यानी कि क्लेविकल हड्डी और दो स्केपुला दोनों कंधे में अपर बैक में, यानी कुल चौंसठ हड्डियाँ। यानी एक हाथ में तीस हड्डियाँ कैसे हुई? एक हाथ में तीस हड्डियाँ जैसे कि दो, एक ह्यूमरस हो गया और एक रेडियस, रेडियस एक अल्ना, ठीक है। आपका चौदह चौदह उंगली, उंगली में चौदह अस्थियाँ होती हैं, चौदह हो गया। आठ हड्डियाँ आपकी कार्पल्स यानी कलाई की हो गई, ठीक है, एंड मेटाकार्पल्स हथेलियों की पाँच हो गई। तो इस प्रकार के कुल तीस तीस हड्डियाँ होती हैं, दोनों हाथ में साठ हो गया और क्लेविकल और इसके प्लस चौंसठ हड्डियाँ हो गया। उसी तरह पैर में भी तीस तीस हड्डियाँ होती हैं और जो पेल्विक होता है कुल्ले में दो हड्डियाँ, बासठ हड्डियाँ। बस अंतर इतना है पैर में हाथ में जो हमारा कार्पल हड्डियाँ कलाई की होती है आठ आठ हड्डियाँ होती हैं, जबकि टार्सस जो टखने की एंकल की हड्डियाँ होती हैं वो पैरों में सात सात ही होती हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है। यहाँ पे आपको देखना है कौन सा सुमेलित नहीं है। तो दोस्तों जैसा कि जो हड्डियों का वर्गीकरण किया गया है, क्लासिफिकेशन किया गया है, आकार और आकृति के आधार पर पांच भागों में इसको बांटा गया है। Long bone, short bone, flat bone, irregular bone and sesamoid bone. जो लॉन्ग बोन होता है वो लीवर का काम करता है, उत्तोलक का। यह हमारे हाथों पैरों लंबी अस्थियों में जैसे कि humerus, radius, ulna, femur, tibia, fibula में पाई जाती है। इन लंबी अस्थियों के बीच में खोखला भाग होता है जिसे हैवर्सियन नाल कहते हैं। इसी में अस्थि मज्जा यानी बोन मैरो का निर्माण होता है, जिसमें रक्त का निर्माण होता है, ठीक है। एक खोखली होती है, अधिक बोझ उठा बोझ उठा सकती है और हल्की होती है। दूसरा होता है शॉर्ट बोन, जिसमें हमारा आ, कलाई और टखने का जोड़ आता है, जिसमें यानी कि कार्पस और टार्सस हड्डियाँ आएंगी जो संबंधित अंगों को ताकत प्रदान करती हैं, ठीक है।
एंड तीसरा होता है फ्लैट बोन, जो जो है जहाँ सुरक्षा की आवश्यकता होती है वहाँ फ्लैट बोन होती है, जैसे हमारे कपाल, हमारे पसलियाँ और स्केपुला, ये तीनों फ्लैट बोन के अंतर्गत आती हैं। चौथा होता है इरेगुलर बोन, यानी कि बेडौल या अवस्थित बोन, और जो चेहरे की कुछ हड्डियाँ और रीढ़ की कुछ हड्डियाँ होती है जो अनियमित आकार की होती हैं, ठीक है। एंड पांचवा होता है कंडरास्थियाँ सीसामॉइड बोन, जो कंडरा में यानी जोड़ों पर विकसित होने वाली, जोड़ों के आसपास गुजरने वाली होती हैं। तो इसमें जो हमारा पटेला होता है पैर के, वो बेस्ट एग्जाम्पल है इसका। यहाँ पे आपको मिलाना है सीसामॉइड बोन, अभी जस्ट बताई हूँ पटेला जो जोड़ों के आसपास होती है, ठीक है। तो ये आपका सुमेलित नहीं है, उसको देखना है, तो ये सुमेलित है, राइट है। शॉर्ट बोन में हमारा कार्पल और टार्सस बोन आती है, जहाँ पे सुरक्षा की आवश्यकता होती है, तो ये भी सही है। फ्लैट बोन में हमारा आता है, फ्लैट बोन के अंतर्गत हमारा जहाँ पे सुरक्षा की आवश्यकता होती है कपाल और पसलियाँ और स्केपुला आता है, तो ये भी राइट है। इरेगुलर बोन जो इसके अंतर्गत जो जोड़ों के आसपास कंडरा में विकसित होती है, जैसे हमारा घुटने का पटेला होता है, तो यहाँ पर टार्सल बोन नहीं होगा, टार्सल तो आपका शॉर्ट बोन में के अंतर्गत आ जाएगा, यहाँ पे इरेगुलर बोन नहीं होगा आपका, ये आपका गलत है और सब सही है। जबकि इरेगुलर बोन आपका होगा रीढ़ की हड्डी और चेहरे की हड्डी, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस है, एंथ्रोलॉजी अध्ययन है। तो दोस्तों एंथ्रोलॉजी जोड़ों के अध्ययन को एंथ्रोलॉजी कहा जाता है, आर्थोलॉजी कहा जाता है। इसमें टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है, टाइपिंग मिस्टेक है, ऑर्थोलॉजी बोला जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेईस है कि मानव शरीर में कितने प्रकार के जोड़ होते हैं? तो दोस्तों मानव शरीर में तीन प्रकार के जोड़ होते हैं। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के, यानी कि अचल संधि, अर्धचल संधि और अचल संधि, ठीक है, अचल संधि, अर्धचल संधि और चल संधि। तीनों को, जैसे कि अचल संधि को fix joint, fibrous joint, synarthrosis joint and immovable joint कहा जाता है। दोस्तों इसका क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता है, इसलिए याद रखिएगा, हर एग्जाम में आता है। और अर्धचल संधि को strictly movable joint, cartilaginous joint, amphiarthrosis joint कहा जाता है। और जो चल संधि होता है उसको freely movable joint, synovial joint and diarthrosis joint कहा जाता है। और इसको शॉर्ट में याद करने का एक ट्रिक मैंने बताया हुआ था, डी ए एस। यहाँ पे चल, अर्धचल, और अचल, ऐसे आपको याद करना है। यानी डायर्थ्रोसिस चल संधि, एम्फियार्थ्रोसिस अर्धचल संधि, साइनोथ्रोसिस अचल संधि। साइनोथ्रोसिस अचल संधि है, साइनोवियल नहीं, क्योंकि साइनोवियल जोड़ों पर लंबी अस्थियों में पाया जाता है, तो साइनोवियल जो होता है आपका चल संधि के अंतर्गत आ जाएगा। तो एक ट्रिक याद रखिएगा। तो तीन प्रकार के संधि होते हैं। जो हमारा खोपड़ी का जो जोड़ होता है वो सूचर यानी कि अचल संधि के अंतर्गत आ जाएगा। दांतों का जोड़ भी अचल संधि के अंतर्गत। इसके बारे में डिटेल में जानने के लिए किनसियोलॉजी बायोमैकेनिक्स के Playlist में जाइए और जोड़ों वाले वीडियो को जरूर देखिए, पूरा समझ में आपको आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, जोड़ों के अध्ययन को कहा जाता है, जस्ट बताई हूँ, आर्थोलॉजी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, हिंज संधि होती है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया है कि जो अचल संधि होती है वो हमारे खोपड़ी के जोड़ को अचल संधि कहते हैं। खोपड़ी के अचल संधि के अंतर्गत जिसमें कोई गति नहीं होता, जैसे हमारा सूचर होता है खोपड़ी का जोड़ and anterior tibia fibula joint and peg and socket joint जिसमें दांतों का जोड़ होता है, एंड सैक्रोइलियक जोड़ जो सैक्रम हड्डी का बाहरी भाग इलियक हड्डी का जोड़ होता है, ये सभी अचल संधि के अंतर्गत आएगा। और सूचर जो खोपड़ी का जोड़ होता है उसमें तीन प्रकार के सूचर होते हैं, sagittal suture, coronal suture and lambdoid suture. दूसरा होता है अर्धचल संधि, जिसके अंतर्गत जिसमें बहुत कम गति होती है, जिसमें आपका रीढ़ की हड्डी जिस का जोड़ जिसे इंटरवर्टिब्रल ज्वाइंट कहते हैं, एंड टेल बोन के पास का जोड़ कुल्हे का सर्वोत्तम सबसे निचला जोड़ हिस्सा पीबिक सिम्फेसिस बोला जाता है, और पसलियों का जोड़ जिसे सिंड सिंक्रोडोसिस कहा जाता है। उसी में से आगे होता है चल संधि। चल संधि के अंतर्गत जिसमें एक या दो या कई तलों में गति होती है, छह प्रकार का होता है, जिसमें से आपका एक होता है ग्लाइडिंग ज्वाइंट, जिसमें एक हड्डी दूसरी हड्डी पर सरकता है, जिसे कार्पस और टार्सस ज्वाइंट हो गया। दूसरा होता है बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट, जिसे कंदुक खलिका संधि कहते हैं। इसमें किसी भी सभी दिशाओं में गति होता है। इसमें एक हड्डी का गोल सिरा दूसरे हड्डी के कप के आकार में फंसा रहता है, जिसे हम जिसमें shoulder joint and hip joint आता है। तीसरा होता है हिंज ज्वाइंट, जिसको कोर संधि या कब्जा संधि भी कहते हैं। हिंज ज्वाइंट जो होता है, जो एक तल में गति होता है, जैसे दरवाज़ा एक ही दिशा में घूमता है, तो यानी यूनी एक्सियल ज्वाइंट होता है यह। जैसे कि हिंज ज्वाइंट के अंतर्गत हमारा नी ज्वाइंट यानी कि घुटने का जोड़, एल्बो ज्वाइंट यानी कोहनी का जोड़, उंगलियों का जोड़ और जबड़ों का जोड़ आता है। चौथा होता है कॉन्डिलाइड ज्वाइंट, जिसे स्थूलक संधि भी कहते हैं। कॉन्डिलाइड ज्वाइंट में दो तल में गति होता है, जैसे कलाई का जोड़ यानी कि रिस्ट ज्वाइंट। पांचवा होता है पिवट ज्वाइंट, जिसे धुराग्र संधि बोलते हैं, जिसमें सिर्फ रोटेशन मोमेंट होता है।
पिवट ज्वाइंट के अंतर्गत एक हड्डी का सिरा दूसरी हड्डी के नुकीले सिरे पर घूमता है, जैसे कि सिर की गति, गर्दन का ज्वाइंट सिर गर्दन पर घूमता है। एंड दूसरा दूसरा होता है पिवट ज्वाइंट के अंतर्गत रेडियस और अल्ना हड्डी के ऊपर प्रोनेशन और सुपाइनेशन जैसे जो गुणा गति होते हैं, ये भी पिवट ज्वाइंट के अंतर्गत आता है। छठा होता है चल संधि के अंतर्गत सैडल ज्वाइंट, जिसे परस्पर आदान प्रदान करने वाली संधि कहते हैं। इसमें किसी भी दिशा व तल में गति होती है, जैसे हमारा अंगूठा का जो जोड़ होता है, जैसे ट्रेपेजियम तथा प्रथम मेटाकार्पल अस्थि की संधि, जिसमें अंगूठा प्रत्येक उंगली के सामने जा सकता है। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। तो इसमें हिंज जो संधि कौन सा है दोस्तों, तो हिंज संधि जो इसमें चल संधि के अंतर्गत आएगा, यानी सचल संधि यहाँ पे राइट आंसर होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, हिंज संधि को कहा जाता है। तो दोस्तों हिंज संधि को मूवेबल ज्वाइंट, ये चल संधि के अंतर्गत आता है, इसलिए उसको क्या कहा जाएगा, हिंज संधि को मूवेबल ज्वाइंट कहा जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजिंग वाला दिया हुआ है, मूवेबल ज्वाइंट और साइनोवियल ज्वाइंट भी बोला जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर मूवेबल ज्वाइंट आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, हिंज ज्वाइंट कब्जे के जोड़ का अच्छा उदाहरण है। तो दोस्तों जस्ट बताई हूँ, एक तल में गति होता है जिससे दरवाज़ा एक ही दिशा में घूमता है, तो इसमें नी ज्वाइंट, एल्बो ज्वाइंट, उंगलियों का जोड़, जबड़ों का जोड़ आता है। यहाँ पे घुटने का जोड़, कोहनी का जोड़, उंगली का जोड़, ये तीनों जो है हिंज ज्वाइंट यानी कब्जा संधि के अंतर्गत, कोर संधि के अंतर्गत आएगा। यहाँ पे उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, दो या दो से अधिक हड्डियाँ जब एक जगह जुड़ती हैं तो यह कहलाता है। दोस्तों इसे ज्वाइंट कहते हैं। और ये दोनों को जोड़ने वाली कौन होती है, स्नायु यानी लिगामेंट होती है। तो लिगामेंट जो होती है दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ती है, जिसमें चोट लगने पर, अत्यधिक खिंचाव होने पर स्प्रेन यानी मोच कहते हैं। और जो टेंडन होती है मांस कंकाल मांसपेशियों को हड्डियों से जोड़ती है, जिसमें अत्यधिक चोट आने पर मांसपेशियों और टेंडन में चोट आने पर उसको स्ट्रेन यानी खिंचाव बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, बॉल एंड सॉकेट जोड़ के चारों तरफ कौन सा मूवमेंट होता है? तो हिप एंड कंधे का ज्वाइंट जो है बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट के अंतर्गत आता है, जिसमें flexion, extension, rotation, circumduction, hyper extension सभी प्रकार की गतियां होती हैं। उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीस है, कंधे का जोड़ एक प्रकार का जोड़ है। तो दोस्तों कंधे का जोड़ और हिप ज्वाइंट दोनों को बॉल एंड सॉकेट जो एक कब्जा बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट यानी कंदुक खलिका संधि कहते हैं, जिसमें सभी प्रकार की गति होती है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, गड्ढे गेंद और गड्ढे धारण संधि यानी बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट किसे कहते हैं? तो यहाँ पे ए और बी दोनों हो जाएगा, कंधे का जोड़ और कुल्हे का जोड़, ठीक है, यहाँ पे ए एंड बी दोनों हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, निम्न में से कौन सी बॉल एंड सॉकेट संधि है? तो दोस्तों यहाँ पे बॉल एंड सॉकेट संधि कौन सी है? तो कंधे की संधि है, याद रखिएगा। क्वेश्चन किसी भी प्रकार से पूछा जा सकता है और इस प्रकार के संधि में rotation, circumduction, flexion, extension, hyper extension सभी प्रकार के मूवमेंट्स होते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है कि यहाँ पे अपाकुंचन यानी प्रोटेक्शन और आकुंचन यानी रिट्रैक्शन होता है, किसमें होता है? एक कंधे के जोड़ में होता है। प्रोटेक्शन का मतलब होता है शोल्डर ज्वाइंट को पीछे की ओर ले जाना और सॉरी दोस्तों, प्रोटेक्शन मतलब होता है शोल्डर को वाप, वापस आगे लाना और रिट्रैक्शन का मतलब होता है शोल्डर ज्वाइंट को पीछे ले जाना। तो ये कंधों में होता है, तो कंधे का जोड़ इसमें राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है कि मानव शरीर में हिंज संधि में पाई जाती है। तो हिंज संधि जो है हमारे कोहनी का जोड़ यानी कि एल्बो ज्वाइंट, घुटने का जोड़ यानी कि नी ज्वाइंट एंड जबड़े का जोड़, उंगलियों का जोड़ जो एक तल में गति होती है, यूनिएक्सियल ज्वाइंट है, जैसे दरवाज़ा एक ही दिशा में घूमता है। तो इसमें आपका कोहनी का ज्वाइंट जो है वो हिंज ज्वाइंट के अंतर्गत आएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, कोहनी और घुटने में किस प्रकार की संधि पाई जाती है? दोस्तों अभी जस्ट बताई हूँ, इसमें कब्जा संधि यानी कि हिंज ज्वाइंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घुटने का जोड़ एक प्रकार के जोड़ का उदाहरण है। तो घुटने का जोड़, कोहनी का जोड़, उंगलियों का जोड़, जबड़ों का जोड़ ये किसमें आता है? यूनिएक्सियल ज्वाइंट है जो एक तल में गति होती है, एक कब्जे वाला जोड़ आपका कहलाएगा या हिंज ज्वाइंट। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, कोहनी संधि द्वारा कौन सी गति नहीं की जा सकती है? तो दोस्तों कोहनी में हम फ्लेक्शन एक्सटेंशन मूवमेंट कर सकते हैं, यानी कि फ्लेक्शन यानी आकुंचन, विस्तरण यानी कि एक्सटेंशन मूवमेंट, अधोवर्तन भी कर सकते हैं, ठीक है, अधोवर्तन यानी प्रोनेशन, सुपाइनेशन, बट हम रोटेशन मूवमेंट्स नहीं कर सकते हैं, गुणन यहाँ पे नहीं हो सकता, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है यहाँ पे आपको मिलान करना है दोस्तों। यहाँ पे कंधा कौन सा ज्वाइंट होगा? कंधा और हिप दोनों बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट होता है, तो ए का फोर हो जाएगा, ए का फोर बी और डी दोनों में दिया हुआ है। कोहनी की संधि किसमें हो जाएगा? कोहनी, घुटना, उंगलियों का जोड़, जबड़े का जोड़, ये सभी आ जाएगा हिंज ज्वाइंट में, तो बी का थ्री हो जाएगा। तो ए का फोर, बी का थ्री, ये भी दोनों में दिया हुआ है दोस्तों, बी और डी में। अब गर्दन का ज्वाइंट किसमें होता है? जिसमें सिर्फ रोटेशन मोमेंट होता है, तो प्योर ज्वाइंट के अंतर्गत आ जाएगा, तो सी का टू हो जाएगा, तो सी का टू दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर डी में पकड़ा गया। यहाँ पे कलाई जो होता है रिस्ट ज्वाइंट और ग्लाइडिंग मोमेंट हो, जो कार्पस और टार्सस ज्वाइंट होता है वो ग्लाइडिंग मोमेंट हो जाएगा। सीधे कलाई देगा रिस्ट, रिस्ट तो वहाँ पे आपका कॉन्डिलॉइड ज्वाइंट हो जाएगा, ठीक है, तो डी का वन। इस प्रकार ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, कोर संधि यानी हिंज ज्वाइंट के परिप्रेक्ष्य में निम्न में से कौन सी गतियां सही हैं? तो दोस्तों यहाँ पे अपवर्तन अभिवर्तन यानी एडक्शन अबडक्शन की बात कर रहा है, ये कंधों में होती है न कि हिंज ज्वाइंट यानी कोहनी में। और तो यहाँ पे आपको देखना होगा कि अपवर्तन यानी एबडक्शन, अभिवर्तन यानी एडक्शन। तो एबडक्शन जो होता है हाथ को बगल में उठाना, और अभिवर्तन यानी एडक्शन जो होता है शरीर की तरफ लाना, ये कंधों में होती है, ठीक है। हिंज ज्वाइंट के अंतर्गत हमारा एल्बो ज्वाइंट, घुटने का ज्वाइंट, उंगली का ज्वाइंट एंड जबड़े का ज्वाइंट आता है। तो यहाँ पे एबडक्शन एडक्शन यानी कि अपवर्तन अभिवर्तन जो मूवमेंट होगा कंधों के द्वारा होगा, हिंज ज्वाइंट के अंतर्गत नहीं होगा, ये बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट के अंतर्गत आएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, न तो एक न तो टू। क्वेश्चन नंबर चालीस है कि किस संधि में अस्थि को तीन सौ साठ अंश में घुमाया जा सकता है? तो सभी प्रकार की गतियां केवल कंदुक खलिका संधि यानी बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे जो बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट है, कंधे और हिप ज्वाइंट जो होता है जिसको तीन सौ साठ अंश में घुमाया जा सकता है, सभी प्रकार की गतियां इसमें होती हैं। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है कि मानव शरीर में ग्लाइडिंग जोन ज्वाइंट में पाया जाता है। तो ग्लाइडिंग ज्वाइंट जो एक हड्डी दूसरी हड्डी पर फिसलती है, तो हमारे कार्पस और टार्सस यानी जो हमारे कलाई की हड्डी होती है कार्पस, और जो टखने की हड्डियाँ होती हैं टार्सस, तो कार्पस और टार्सस ज्वाइंट जो होती हैं वो होगा। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका कलाई, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बयालीस है, निम्न में से कौन ग्लाइडिंग ज्वाइंट का एग्जाम्पल है? तो दोस्तों अभी जस्ट बताई हूँ, कार्पस और टार्सस ज्वाइंट। केवल रिस्ट देगा, मणिबंध देगा तो वहाँ पे कॉन्डिलॉइड होगा, कार्पस टार्सस देगा तो वहाँ पे ग्लाइडिंग ज्वाइंट होगा।
क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, किसी मानव अस्थि पंजर में निम्न में से किस जोड़ को थोड़ा चल संधि यानी कि एम्फियार्थ्रोसिस, यहाँ पे राइट आंसर होगा। थोड़ा चल संधि को क्या कहते हैं? एम्फियार्थ्रोसिस। मैंने आपको ट्रिक बताया हुआ था डी ए एस, डी से हो गया डायर्थ्रोसिस यानी कि चल संधि, ए से एम्फियार्थ्रोसिस यानी कि अर्धचल संधि यानी थोड़ा चल संधि, एस से हो गया साइनोथ्रोसिस यानी कि अचल संधि। ठीक है, ये चीज़ें याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है कि मेरुदंड यानी वर्टिब्रल में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो रीढ़ की हड्डियों में कुल तैंतीस हड्डियाँ होती हैं। कितनी होती हैं? तैंतीस। और वयस्क होने पर छब्बीस बच जाती हैं, जिसमें से आपका जो लास्ट वाला जो होता है से, सेक्रल जो पांचों मिलकर एक हो जाती हैं और कॉक्सीजियल जो चार मिलकर एक हो जाती हैं। ठीक है, इस प्रकार जो है छब्बीस हड्डियाँ बचती हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं बांटा गया है अस्थि को दो भागों में, एक्सियल कंकाल और अपेंडिकुलर। एक्सियल कंकाल के अंतर्गत खोपड़ी या कपाल की अट्ठाईस, वक्ष में एक, रिब्स चौबीस, हायरबोन एक, मेरुदंड में छब्बीस या तैंतीस, कुल अस्सी हड्डियाँ होती हैं। उसमें से अपेंडिकुलर में आपका अपर लिम्ब, दोनों हाथ और दोनों मेखलाएं यानी कि क्लेविकल और कंधों को मिलाकर चौंसठ, और लोअर लिम्ब में दोनों पैर और श्रोणि मेखला मिलाकर के बासठ। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, ग्रीवा संधि है। ग्रीवा यानी गर्दन की संधि कौन सी ज्वाइंट होती है? पिवट ज्वाइंट, धुराग्र संधि, जिसमें सिर्फ रोटेशन मूवमेंट होती है। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का? पिवट ज्वाइंट। तो दोस्तों रेडियस अल्ना का जो सुपाइनेशन प्रोनेशन मूवमेंट होता है वो भी पिवट ज्वाइंट के अंतर्गत आएगा क्योंकि रोटेशन हो रहा है। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, मानव रीढ़ की हड्डी में कोशिकाएं होती हैं। तो दोस्तों यहाँ पे छब्बीस से तैंतीस ए और सी दोनों राइट होगा, क्योंकि बड़े होने पर छब्बीस और छोटे बच्चों में जो है वो होता है तैंतीस। तो ए और सी दोनों यहाँ पे राइट होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, वर्टिब्रल कॉलम में कितनी हड्डियाँ होती हैं? तो तैंतीस होती हैं। वही वही क्वेश्चन पूछा है। ठीक है, घुमा के मेरु मेरु कितनी हड्डियों से मिलकर बना होता है? तो छब्बीस और तैंतीस, ए और सी यहाँ भी राइट हो, आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उनचास है कि मेरु रज्जु में कोशिकाओं कशेरुकियों की संख्या होती है तो तैंतीस होती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पचास है कि प्रथम कशेरुका को कहते हैं। दोस्तों रीढ़ की हड्डी को जो पांच भागों में बांटा गया है, पहला है सर्वाइकल बोन जिसमें सात हड्डियां होती हैं कशेरुका, दूसरा होता है वक्ष यानी थोरेसिक बोन जिसमें बारह कशेरुका होती हैं, तीसरा होता है लंबर यानी कि कटी कमर वाला भाग पांच होती हैं, चौथा होता है सेक्रल जो पांच होती हैं, वयस्क होने पर पांचों मिलकर एक हो जाती हैं, पांचवा होता है कॉक्सीजियल जो चार होती हैं, बड़े होने पर चारों मिलकर एक हो जाती हैं। इस प्रकार तैंतीस हड्डियाँ होती हैं बच्चों में और वयस्क होने पर छब्बीस होती हैं, जिसमें से पहला होता है सर्वाइकल बोन जिसमें सात हड्डियाँ होती हैं, जिसमें से पहला होता है एटलस और दूसरा होता है एक्सिस, याद रखिएगा। तो प्रथम कशेरुका का नाम है एटलस और दूसरा कशेरुका का नाम है एक्सिस। तो यहाँ पे एटलस आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number C. Question number इक्यावन है, किस प्रकार का तंतु एक दूसरे तंतु को जोड़ने में सहायता करता है? तो होता है दोस्तों आपका कनेक्टिव टिश्यू, जिसे अभी जस्ट बताई थी, आपका tendon, ligament, white fibre and अस्थि, उपास्थि एंड जो हमारा ब्लड है एंड आपका एडिपोज टिश्यू है, ये सभी कनेक्टिव टिश्यू के अंतर्गत आएगा। क्वेश्चन नंबर बावन है, मानव अस्थि का मुख्य तत्व क्या है? दोस्तों मानव अस्थि का मुख्य तत्व है कैल्शियम फास्फोरस, यहाँ पे नहीं दिया है, अलग अलग दिया रहेगा, सबसे मुख्य तत्व हो जाएगा आपका कैल्शियम। ठीक है, तो मानव अस्थियों में कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम, फ्लोराइड तत्व तत्व मुख्य रूप से पाए जाते हैं, परंतु इसमें कैल्शियम जो है सबसे प्रमुख होता है। यह अनेक रूपों जैसे कि calcium phosphate, calcium carbonate, calcium fluoride में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, दांतों व हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व होते हैं, तो कौन सा होता है दोस्तों? कैल्शियम फास्फोरस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौवन है, कैल्शियम और फास्फोरस मुख्यतः सहायक होते हैं तो किसमें दोस्तों? और हड्डियों और दांतों के निर्माण में, तो हड्डियों के निर्माण में यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचपन है, कैल्शियम की आवश्यकता शरीर में इस कारण होती है, किसके कारण दोस्तों? हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाने के लिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर छप्पन है, दांतों और हड्डियों को बनाने के लिए क्या आवश्यक होता है? तो यहाँ पे अलग अलग दिया रहेगा, तो कैल्शियम आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट है, अस्थि में कौन सा लवण सबसे अधिक पाया जाता है? तो कैल्शियम फास्फेट। अगर अलग अलग दिया रहेगा तो केवल कैल्शियम। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, हड्डी में कौन सा लवण सबसे अधिक पाया जाता है? तो कैल्शियम फास्फेट। कैल्शियम के साथ बहुत सारी चीज़ें जुड़ के आती हैं, जैसे calcium phosphate, calcium fluoride, calcium carbonate, जिसमें से कैल्शियम फास्फोर सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, याद रखिएगा। तो calcium carbonate, calcium chloride, calcium सभी दिया हुआ है, बट यहाँ पे कैल्शियम फॉस्फेट आपका राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर उनसठ है, हड्डी का कड़ापन किस तत्व के कारण होता है? तो दोस्तों यह कैल्शियम के कारण होता है। ठीक है, मजबूत होती है हड्डियाँ, कड़ापन होता है कैल्शियम के कारण। क्वेश्चन नंबर साठ है, ह्यूमरस हड्डी स्थित है। ह्यूमरस हड्डी कहाँ पे स्थित है? तो अपर लिम्ब में, दोनों हाथों बाह में। ठीक है, ह्यूमरस हड्डी के ऊपर बाइसेप्स मसल्स और पीछे ट्राइसेप्स मसल्स होता है। तो ऊपरी लिम्ब में आपका अपेंडिकुलर जो होता है 126 हड्डियाँ, जिसमें से अपर लिम्ब में चौंसठ और लोअर लिम्ब में बासठ, तो अपर लिम्ब में होता है आपका ह्यूमरस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इकसठ है, जांघ की हड्डी का नाम है, तो आप सबको पता है फीमर, जो सबसे भारी या लंबी अस्थि होती है। क्वेश्चन नंबर बासठ है, मनुष्य के चेहरे की सबसे मजबूत हड्डी का क्या नाम है दोस्तों? तो होता है मैंडिबल, निचला जबड़ा, जो एक ही मात्र खोपड़ी का भाग होता है जो गतिशील होता है और सब स्थिर होता है। तो मनुष्य की सबसे चेहरे की सबसे मजबूत हड्डी या पूरे शरीर की सबसे मजबूत हड्डी होती है मैंडिबल, निचला जबड़ा। और सबसे मजबूत भाग होता है, कठोरतम भाग होता है दांत का इनेमल। सबसे छोटी हड्डी होती है कान का स्टेपीज। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, मानव शरीर में फेशियल हड्डियों की संख्या है, चेहरे की कुल कितनी हड्डियाँ होती हैं? तो कुल चौदह हड्डियाँ होती हैं। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, स्टर्नम कहाँ पे स्थित होती है? तो जो हमारे वक्ष की मोटी सी हड्डी होती है जिसमें दोनों तरफ बारह बारह जोड़ी पसलियाँ जो है जुड़ी रहती हैं, और जो उरोस्थि होती है यहाँ पे स्टर्नम कहाँ पे होती है? हमारे वक्ष पे होती है। तो ये उरोस्थि यानी कि स्टर्नम के तीन भाग होते हैं, मैनुब्रियम, ग्लैडियोलस, जीफाइड। ये क्वेश्चन पूछ सकता है कितने भाग होते हैं, मैनुब्रियम, ग्लैडियोलस, जीफाइड। मैनुब्रियम जो होता है ऊपर का सबसे चौड़ा भाग होता है, जैसे कि आप देखते हैं कि जो हमारा स्टर्नम होता है इस प्रकार से होता है, ठीक है, इस प्रकार से होता है। तो इससे हमारा हंसली जुड़ी रहती है, फिर यहाँ से हमारा कंधा होता है, ठीक है, फिर यहाँ पे हंसलियाँ ऐसे ऐसे जुड़ी रहती हैं। तो जो हमारा सबसे चौड़ा वाला भाग होता है उसे मैनुब्रियम कहते हैं, जहाँ से दोनों हंसली यानी कि क्लेविकल, क्लेविकल हड्डी निकलती है। दूसरा होता है ग्लेडियोलस, जिसमें सात जोड़ी पसलियाँ जुड़ी होती हैं। तीसरा होता है जी फाइट, जिसके नीचे अग्नाशय, जिसके नीचे दोस्तों स्वतंत्र होता है, उपास्थि का बना होता है, इसके नीचे हमारा यकृत, अमाशय, पित्ताशय और तिल्ली सुरक्षित रहता है। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, उरोस्थि भाग है यानी कि स्टर्नम जो होता है वक्ष कशेरुका का भाग होता है, ठीक है।
अभी जस्ट यही क्वेश्चन आपने देखा। क्वेश्चन नंबर छाछठ है, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? तो आप सबको पता है फीमर जांघ की, जिसे उर्वास्थि भी कहा जाता है हिंदी में, सबसे लंबी और भारी हड्डी होती है। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, हमारे शरीर में पाई जाने वाली सबसे लंबी अस्थि कौन सी है? तो फिबुला है, सॉरी दोस्तों उर्वास्थि यानी कि फीमर है, टिबिया फिबुला पैर की ही हड्डी होती है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, निम्न में से कौन मानव शरीर में सबसे लंबी और भारी अस्थि होती है? तो फीमर यानी उर्वास्थि। नेक्स्ट है, मानव शरीर में सबसे लंबी हड्डी कौन है? तो फीमर है, वही वही क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, मानव शरीर में सबसे लंबी और हड्डी कौन सी होती है? तो वह है फीमर यानी उर्वास्थि। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, मानव के मोटापे का मुख्य कारण क्या है? तो दोस्तों मानव के मोटापे का मुख्य कारण होता है वसीय ऊतक में वृद्धि, जो फैटी ऊतक होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा, वसीय ऊतक में वृद्धि यानी मोटापा यानी स्थूलता, ओबेसिटी जो होता है, शरीर की वसा की कुल मात्रा में अत्यधिक आकार में फैल जाने के रूप में परिभाषित किया जाता है। वसीय पदार्थों का अत्यधिक सेवन करने से मोटापा प्रमुख कारण बन जाता है। आजकल मोटापा आधुनिक समाज की एक बड़ी तथा प्रमुख स्वास्थ्य समस्या बन गया है, ओबेसिटी। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, मानव खोपड़ी यानी स्कल में हड्डियों की कुल संख्या कितनी होती है? तो स्कल पूछेगा तो उनतीस, क्रेनियल पूछेगा तो आठ, ठीक है। तो स्कल में कुल कितनी हड्डियां होती हैं? तो उनतीस हड्डियां होती है, तो उनतीस यहाँ पे ऑप्शन दिया नहीं है, तो अट्ठाईस आपका राइट आंसर होगा। तो अट्ठाईस उनतीस हड्डियों में जो खोपड़ी यानी क्रेनियल भाग होती है उसमें आठ हड्डियाँ होती हैं, जिसमें हमारा frontal, parietal, temporal, occipital, sphenoid, ethmoid होता है। एंड चेहरा में चौदह होती है, कान में छः होती है, कंठिका यानी हाइड बोन एक होता है, कुल उनतीस हड्डियाँ होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव खोपड़ी में कुल कितनी हड्डियाँ होती हैं? तो दोस्तों इंग्लिश वर्जन देखिएगा, स्कल बोलेगा तो उनतीस एंड क्रेनियल बोलेगा तो आठ। तो खोपड़ी में यानी यहाँ पे स्कल बोन की बात कर रहा है तो कुल बाईस हड्डियाँ होती हैं, ठीक है, चौदह आठ बाईस। अगर उनतीस दिया रहेगा तो उनतीस रहेगा, बाईस दिया रहेगा तो बाईस होगा, अट्ठाईस दिया रहेगा तो अट्ठाईस होगा। अगर स्कल की बात करेगा, अगर क्रेनियल की बात करेगा तो ओनली आठ होगा। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, खोपड़ी हड्डी यानी स्कल बोन की अस्थि संधि को क्या कहते हैं? तो दोस्तों खोपड़ी की हड्डी के संधि को हम सूचर कहते हैं, सूचर ज्वाइंट कहते हैं। ये अचल संधि के अंतर्गत आता है।
और अचल संधि के अंतर्गत जो खोपड़ी की संधि होती है वो सूचर ज्वाइंट के अंतर्गत आता है। और सूचर जो होता है, जो बाईस हड्डियों का जोड़ होता है, जिसमें चेहरा और हमारा चेहरा और क्रेनियल भाग सम्मिलित होता है। क्रेनियल में आठ और चेहरे में चौदह, ये मिलाकर के पूरे बनते हैं। इसमें से हमारा जो सूचर ज्वाइंट होता है तीन प्रकार का होता है, सेजिटल सूचर, क्रोनल सूचर और लंबॉइड सूचर। जो सेजिटल सूचर होता है वो पेराइटल हड्डी का जोड़ होता है, जो सबसे बड़ा सूचर होता है, याद रखिएगा सेजिटल सूचर सबसे बड़ा सूचर। और क्रोनल सूचर जो होता है फ्रंटल हड्डी का जोड़ होता है। और लंबाइड सूचर जो होता है वो पेराइटल हड्डी से जहाँ से ऑसिपिटल ज्वाइंट हड्डी जुड़ी रहती है वहाँ पे होता है। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, हड्डी जाइगोमैटिक किसमें स्थित होती है? तो दोस्तों यह चेहरे में होती है, यानी खोपड़ी में, स्कल में होगा। स्कल चेहरे जो है वो स्कल का ही भाग होता है, खोपड़ी का ही, यहाँ पे खोपड़ी में राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? तो कान में तीन हड्डियाँ पाई जाती हैं, मैलिस, इनिकस और स्टेपस। दोनों तरफ तीन तीन छः होती हैं, कुल छः होती हैं, एक तरफ तीन होती हैं। तो स्टेपिस जो होती है सबसे छोटी हड्डी होती है और इस हड्डियों को हम श्रवणात्मक हड्डियाँ यानी यही ध्वनि उत्पन्न करती हैं कानों में। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, स्टेपीज अस्थि शरीर में किस भाग में होती है? तो ये कान में होती है। कान की चार दोनों तरफ तीन तीन हड्डियों को याद करने का ट्रिक होता है एम आई एस, ठीक है, एम आई एस. एम से हो जाएगा मैलिस, आई से इनिकस, ई से स्टेपस, मिस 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 याद कर लीजिए, ठीक, तो आपका कानों की हड्डियाँ याद हो जाएगा। M I S, malleus, incus, stapes, दोनों तरफ तीन तीन होती हैं, यानी छः हड्डियाँ होती हैं कुल। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, रेडियस एवं अल्ना हड्डियाँ किस अंग में स्थित होती हैं? दोस्तों ये अग्रबाहु यानी फोर आर्म में स्थित होती हैं। रेडियस अंगूठे के से ले शुरुआत होती है और कोहनी तक जाती है। अल्ना जो है छोटी उंगली से शुरुआत होती है और कोहनी तक जाती है। क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, मानव शरीर में हड्डियों को किसके आधार पर वर्गीकृत किया गया है? दोस्तों मानव शरीर में जो हड्डियों को आकार और आकृति के आधार पर वर्गीकृत किया गया है, तो उसको आकार और आकृति के आधार पर पांच भागों में डिवाइड किया गया है, जिसके मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। Long bone, short bone, flat bone, irregular bone and sesamoid bone. Long bone में लंबी हड्डियाँ आती हैं जो लीवर का काम करता है, जैसे कि हाथों पैरों की हड्डियाँ, humerus, radius, ulna, femur, tibia, fibula. Short bone जो होती है जो कार्पस और टार्सस हड्डियाँ आती हैं, और फ्लैट बोन जो होती है जहाँ पे सुरक्षा की आवश्यकता होती है, जैसे कपाल की, पसलियाँ की और स्केपुला कंधे की। और इरेगुलर बोन जो होती है जो बेडौल अनियमित होती है, जो हमारे चेहरे की और रीढ़ की हड्डियाँ होती हैं। और कंट्रासिया जो सीसामॉइड बोन होती हैं वो हमारे कंट्रा या जोड़ों के आसपास गुजरने वाली ज्वाइंट होती हैं, जैसे हमारा पटेला।
क्वेश्चन नंबर अस्सी है, अग्रबाहु यानी फोर आर्म की दो संधित अस्थियां आर्टिकुलेटेड बोन्स कहलाती हैं। तो दोस्तों उसको हम कहते हैं रेडियोस अल्ना, यानी कि रेडियस अल्ना हड्डी जो होती हैं, दोनों ज्वाइंट होती हैं, जिसमें आपका ये सैडल प्योर ज्वाइंट के अंतर्गत आता है, इसमें आपका सुपाइनेशन प्रोनेशन गति होता है। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, कौन सी हड्डी पैर का हिस्सा नहीं है? तो यहाँ पे देखते ही नजर आ गया, ठीक है, टीबिया, फिबुला, फीमर, ये तीनों पैर का हिस्सा है, बट ह्यूमरस हड्डी है वो पैर का हिस्सा नहीं है, ये हाथ का हिस्सा है, हिस्सा है ऊपरी बांह का। क्वेश्चन नंबर बयासी है, कौन सी ऊपरी बांह की हड्डी है, यानी अपर लिम्ब में। अपर लिम्ब में आपका हो जाता है हमारा दोनों हाथ और दोनों कंधे और क्लेविकल। तो कौन सी ऊपरी बांह की हड्डी है यहाँ पे आपको देखना है। तो यहाँ पे मैलियस कान की है, ट्रेपेजियम हाथ की, ट्रेपेजियम जो है यहाँ पे ऊपरी बांह की हड्डी कौन है ये आपका बताना है। तो ये प्रगंडिका यानी ह्यूमरस हड्डी जो है ऊपरी बांह की है, ठीक है। ट्रेपेजियम भी आपकी हाथ की हड्डी है जो हमारे अंगूठे के पास की मेटाकार्पस हड्डी होती है, बट ये ऊपरी बांह की पूछा है, तो प्रगंडिका यानी कि ह्यूमरस आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, अंशफलक यानी स्केपुला जो कंधे की हड्डी होती है कहाँ स्थित होती है? तो अपर पीठ में, अपर बैक में होता है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, मानव अस्थि पंजर के घुटने, हाथ, पैर में पाई जाने वाली अस्थियां कहलाती है। तो घुटना यानी ज्वाइंट की बात कर दिया है दोस्तों, तो यह सीसामॉइड बोन यानी कि कंड्रास्थिया के अंतर्गत आ जाएगा, ठीक है। पांचवा जो प्रकार है आकार आकृति के आधार पर सीसामॉइड बोन या कंड्रास्थियाँ जो कंडरा के आसपास जोड़ों में विकसित होती है, तो घुटनों, हाथ, पैरों में इसमें पटेला सबसे बड़ी होती है, तो यहाँ पे कंड्रास्थिया आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पचासी है, घुटने की परिवर्तनीय अस्थि को क्या कहते हैं? तो दोस्तों घुटने की परिवर्तनीय अस्थि को हम क्या कहते हैं? पटेला कहते हैं। जो घुटने के ऊपर कटोरे के समान होता है उसे पटेला कहते हैं। परिवर्तनीय है, इसको रिप्लेसमेंट भी किया जा सकता है, यानी कि जो खराब हो जाता है तो दूसरा आर्टिफिशियल लगाया जा सकता है, ठीक है। यानी घुटने के ऊपर जो पटेला होता है, दुर्घटना होने पर किसी कारण से अगर उस क्षतिग्रस्त हो जाता है तो उसको रिप्लेसमेंट किया जा सकता है, उसके स्थान पर दूसरा कृत्रिम यानी कि आर्टिफिशियल लगाया जा सकता है, जो मजबूत प्लास्टिक का बना होता है, मानव निर्मित। क्वेश्चन नंबर छियासी है, मानव शरीर की उपपंथी अस्थि पंजर में कितनी हड्डियां होती हैं? तो दोस्तों मानव हड्डी को दो भागों में बांटा गया है, एक्सियल कंकाल यानी अच्छी कंकाल जो अस्सी होती हैं, और दूसरा अपेंडिकुलर यानी उपबंधी जिसमें एक सौ छब्बीस होती हैं, जिसमें उपबंधी में अपर लिम्ब और लोअर लिम्ब, अपर लिम्ब में दोनों हाथ दोनों कंधे हंसली आती हैं जिसमें चौंसठ हड्डियाँ होती हैं, लोअर लिम्ब में दोनों पैर कुल्ले आते हैं जिसमें बासठ हड्डियाँ होती हैं, दोनों मिलाकर एक सौ छब्बीस होती हैं। तो क्या राइट आंसर हो जाएगा आपका एक सौ छब्बीस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्तासी है, स्टर्नम हड्डी स्थित होती है, उरोस्थि यानी स्टर्नम हमारे पसलियों के बीच वक्ष में स्थित होती है, तो पसलियों के बीच में आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अठासी है कि शरीर में लंबी अस्थियों का क्या कार्य है? दोस्तों शरीर में लंबी अस्थियों का कार्य लीवर के रूप में कार्य करती हैं। हमारे शरीर में सबसे ज़्यादा जो है तृतीय प्रकार का लीवर प्राप्त होता है। ठीक है, प्रथम प्रकार के लीवर में एक्सेस बीच में, द्वितीय प्रकार के लीवर में भार यानी कि रेसिस्टेंस बीच में, तृतीय प्रकार के लीवर में फोर्स यानी कि बल बीच में होता है। क्वेश्चन नंबर नवासी है कि शरीर में लंबी अस्थियों का कार्य क्या होता है? तो दोस्तों लीवर के रूप में कार्य करती हैं। वही वही क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है, कि लंबी अस्थियों का मानव शरीर में क्या कार्य है? तो उत्तोलक की तरह कार्य करना। फिर वही क्वेश्चन है, मानव शरीर में लंबी अस्थियों का कार्य क्या है? तो लीवर के रूप में कार्य करना। क्वेश्चन नंबर बानवे है, अस्थियों का कार्य है। दोस्तों अस्थियों का कार्य जो है, जो ये भी आंतरिक अंग है, कोमल अंग है, उन सब का सुरक्षा प्रदान करता है। यहाँ पे सुरक्षा प्रदान करना आपका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि जो अस्थियाँ होता है सुरक्षा प्रदान करता है, सहारा प्रदान यानी आकार प्रदान करता है, शरीर को आकृति देता है, उत्तोलक का कार्य करता है, बहुत सारे खनिजों का भंडार करता है, लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण करता है, मांसपेशियों को सहारा देता है। क्वेश्चन नंबर तिरानवे एंड लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का कि स्केलेटल मसल्स द्वारा प्रत्येक centimetre square cross sectional area द्वारा कितनी मात्रा में तनाव आरोपित किया जा सकता है? इसका राइट आंसर होगा तीन से चार किलोग्राम। प्रत्येक centimetre square cross sectional area में तीन से चार किलोग्राम की मात्रा में तनाव आरोपित किया जा सकता है। जो दोस्तों कंकाल पेशियां होती हैं एक निर्धारित विस्तार दिशा और संकुचन बल के प्रति अनुकूलित होती हैं और इसी के अनुरूप गति और प्रचलन में योगदान देती हैं। इससे ज़्यादा अगर खींचेंगे तो उसमें खिंचाव आ जाएगा, चोट आ जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों ये था आज के सेशन में कंकाल मांस कंकाल तंत्र के अंतर्गत एनाटॉमी फिजियोलॉजी का second part and third part होगा मांसपेशी तंत्र के अंतर्गत सभी क्वेश्चंस जितने भी टॉपिक आएंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।